भारत माता की, भारत माता की वंदे वंदे, जय श्री राम। कई बार हम बसों में बैठते थे तो लेडीज हमारे साथ होती थी तो हमारे को बसों से सीट से उतार देते थे कि आपकी हमारे मुसलमान आपकी लेडीज बैठी हिंदुओं की, हमारे कपड़े गंदे हो जाएंगे। क्योंकि आज भी जो पाकिस्तान में बैठे हैं ना हिंदू, उनके चेहरे पे ही मुस्कुराहट होगी, वो भी जल्दी कहेंगे मोदी जी के, मोदी जी वीजा खोलो और हम इंडिया जाते हैं। हम भी वो इतने परेशान है वहां पे लोग इतने परेशान हैं, लोग उनको लूट रहे हैं पैसों से वगैरह हर चीज से लूट रहे हैं। वो बोलते हैं हमारे को मौका मिले भारत जाएं।
CAA की अधिसूचना जारी होने के बाद पाक विस्थापितों में खुशी की लहर, आप देख सकते हैं मिठाई बांटी जा रही है। और मैं यहाँ मौजूद हूं निमित्तकम पर, जहां जो पाक विस्थापितों के लिए काम कर रहे थे, सालों से काम कर रहे थे, बड़ी परेशानियां थीं क्योंकि पाकिस्तान से परेशान होकर हिंदुस्तान की जमीन पर आए, अपनी सरजमी पर आए और अपने आप को हिंदुस्तानी कहने में उन्हें गर्व महसूस होता है, आज भी होता है। और आज का दिन तो उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। ये मिठाइयां इसकी गवाह हैं, इनके चेहरे पर ये खुशी इस बात की गवाही दे रही है कि पाकिस्तान से जिस उम्मीद के साथ भारत की सरजमी पर आए थे, आप देखेंगे कि कितनी खुशी का माहौल यहाँ पर इनके बीच है। जरा इनसे बात करते हैं। ये जो खुशी है, कितने सालों का इंतजार?
ये जब भारत
पहले तो हम नारा लगाएंगे, भारत माता की भारत माता की वंदे वंदे, जय श्री राम।
जय, माता की जय,
तो कितना इंतजार करना पड़ा?
जब हम पाकिस्तान में रहते थे तो हम वहां से ये उम्मीद लेके आए थे भी हम अपने बच्चों को परिवार को ले जाएंगे, वहां पर अपने देश में जाएंगे और अपने बच्चों को वहां पर धर्म की तालीम दिलवाएंगे और शिक्षा दिलवाएंगे, तो इस उम्मीद से आते हैं। तो जब यहाँ पर आए तो नागरिकता के कुछ नियम यहाँ पे अलग थे। जब CAA का मतलब 2019 में जब ये कानून बनाया गया तो उस टाइम का हमें इसका वेट था भी कब ये लागू करेंगे, उसके बाद लोगों को रिलीफ मिलेगा, उनके बाद नागरिकता मिलेगी। तो लगभग पाँच छह साल से हम वेट कर रहे थे इसका।
क्या फायदा आपको अब इससे होने वाला है, क्योंकि वहां नुकसान तो बहुत भुगत करा चुके हैं।
जी जी।
एक उम्मीद थी, एक आस थी, वो आस आज पूरी हुई है।
इससे हमें ये फायदा होगा कि जिनकी नागरिकता नहीं होती, जिनके पास कोई आईडी नहीं होती, वो हमारा जी जानता है कि बगैर आईडी के ना तो हम कोई सफर कर ट्रेवल कर सकते हैं, ना कोई लाभ उठा सकते हैं। तो जितने भी गवर्नमेंट की सुविधा है उनसे वंचित रह जाते हैं। नागरिकता मिलने के बाद हमारे को सब वो सुविधा मिल जाएंगी, बच्चों की पढ़ाई में हमारे को टेंशन नहीं आएगी, बच्चे पढ़ेंगे। हम बच्चों के भविष्य के लिए यहाँ पर आए थे। जब नागरिकता मिल जाएगी तो बच्चों को हर वो सुविधा मिलेगी जो गवर्नमेंट ने हमें दे रखी है।
जी, बड़ा इंतजार करना पड़ा था और आज वो खुशी का दिन आ गया है।
भाई साहब,
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अधिसूचना जारी कर दी है।
भाई साहब, ये तो हमारी खुशी की तो कोई इंतहा आज है ही नहीं। हमारे को इतनी खुशी है कि आपको हम अपने बता नहीं पा रहे, इतने पता है कि मन भावुक सा हो रहा है बताने में। हम तो भारत माता की जय बोलते हुए नरेंद्र मोदी जी का, अमित शाह जी का हम तय दिल से धन्यवाद करते हैं, क्योंकि जो हम पाकिस्तान से इसलिए यहाँ आए थे कि हमने बचपन वहाँ गुजारा, हमने वहाँ जितनी भी तालीम हासिल करी, शिक्षा हासिल करी, जो हम पढ़े, हमें पता है कि हम स्कूल में जाते थे कि वहाँ पे टीचर्स, वहाँ हमारे साथ स्टूडेंट, हमने उनको कैसे फेस किया। हमने इस चीज़ अपने पढ़ाई वगैरह सब चीज़ छोड़ दी। हमने दिक्कत देखो, वहाँ धार्मिक बातें, आप मुसलमान हो जाओ, आप कितने पता है क्या हमारे मुसलमानों जैसे दिखते हो, आप तो पढ़ाई पढ़ाई अच्छी करते हो, आप मुसलमान हो जाओ, कल को पता है आपका भविष्य बन जाएगा, आप तो हिंदू रह जाओ, क्या रहेगा।
क्या दिक्कत होती थी वहां पर?
तो छोटी छोटी बातों पे हमारे को काम धंधे में वगैरह में, पैसे में वगैरह में, हर चीज बहुत ज्यादा। तो हम उसी चीज को देखते हुए, सोचते हुए हमने अपना भविष्य तो खत्म कर दिया, हमने अपने बच्चों का भविष्य देखा। जब मैं वहाँ 2004 से आया था तो उस टाइम मेरी 20-25 साल उम्र थी, शादी हो चुकी थी मेरी पाकिस्तान में, लेकिन यहाँ आने के बाद मेरे बच्चे यहाँ पैदा हुए हैं। और आज हमारे को, हमारे को इतनी खुशी है कि आज हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं, सीना चौड़ा करके जाते हैं, और हम वहाँ जाते थे दुबक के जाते थे। कई बार हम बसों में बैठते थे तो लेडीज हमारे साथ होती थी, तो हमारे को बसों से सीट से उतार देते थे कि आपकी हमारे मुसलमान, आपकी लेडीज बैठी है हिंदुओं की, हमारे कपड़े गंदे हो जाएंगे। तो ऐसी ऐसी भी हमने वहाँ फेस देखा। तो आज हमारे बच्चे बड़े खुश हैं। हम तो भारत सरकार का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि आज हमारी खुशी की कोई इंतहा नहीं है, हाँ ना, बस मन भावुक सा हो रहा है, फिर भी हम जो है फिर भी बोल पा रहे हैं।
अब आपका धर्म कर्म सब बचेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी।
तो इसी चीज के लिए तो आए हैं। अब हमारे को ये तो जो देखो आज हमारे को नागरिकता मिल चुकी है, लेकिन जो हमारे ये भाई हैं, ये अभी आए हैं, लेटे ये भाई आए, ये भाई आए, और कोई तो हमारे को ऐसे डरा रहे हैं कि आपके बच्चे यहाँ पैदा हुए हैं, हमारे बच्चे यहाँ पैदा हुए हैं सर, और उनको भी लोग कह रहे हैं नागरिकता दिलाओ, पाकिस्तानी है ये भी। जो यहाँ का बच्चा पैदा हुआ है भारत में, वो पाकिस्तानी कैसे हो गया? ऐसे ऐसे हमारे को लोग डराते हैं। आज हमारे को इस चीज की खुशी है कि आज के बाद CAA लागू होने के बाद कोई भी हमारे को ये नहीं कहेगा कि आपका बच्चा यहाँ पैदा होने के बाद ये पाकिस्तानी है।
अब कोई बलात् धर्म परिवर्तन नहीं कराएगा।
हमारे को धर्म परिवर्तन तो दूर की बात, आज तो जो पाकिस्तान में बैठे हैं ना हिंदू, हाँ। उनके चेहरे पे ही मुस्कुराहट होगी। वो भी जल्दी कहेंगे मोदी जी के, मोदी जी वीजा खोलो और हम इंडिया जाते हैं। हम भी वो इतने परेशान है वहां पे, लोग इतने परेशान है, लोग उनको लूट रहे हैं पैसों से वगैरह हर चीज से लूट रहे हैं। वो बोलते हैं हमारे को मौका मिले भारत जाएं।
लेकिन भारत में भी एक छोटी सी राजनीति शुरू हो गई है, लोग इसको लेकर तमाम बातें कर रहे हैं, मुस्लिम वर्ग से भी बहुत सारी बातें आ रही हैं।
देखो, हम मुस्लिम भाइयों के सामने हाथ जोड़ के यही प्रार्थना करेंगे कि आप हमारे भाई हो, आप भारत में रहते हो, हमारे भाई हो, आप किस लिए डर रहे हो, क्यों डर रहे हो आप? आपको इस कानून से किस चीज का डर है? आपको ये जो सियासी पार्टियां हैं वो डरा रही हैं, बाकी इसमें कोई डर नहीं है। आप खुशी से रह सकते हो जैसे पहले से रह रहे हैं। आज 75 साल से हम खुशी से एक साथ मिलकर रह रहे हैं, हम 20 साल से आपके बीच में आके रह रहे हैं, हम बड़े खुश हैं। आप 75 साल में साथ रहे, आपको क्या दिक्कत है? यहाँ हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई बन के रह रहे हैं, कोई भारत सरकार भेदभाव नहीं करेगी आपके साथ। आपको तो नागरिकता, ये तो आपको खुश होना चाहिए कि जो बेचारे वहां बांग्लादेश से, अफगानिस्तान से, जो पाकिस्तान से पीड़ित परिवार हैं, ये नागरिकता उन बेचारों को दी जा रही है जो बेचारे इतने तकलीफ में है, परेशानी है। आप तो को तो खुश होना चाहिए कि वो हमारे भाई हैं, वहां से इतने परेशान होके आए हैं तो उनको नागरिकता मिले। हम भी खुशी में, मुस्लिम भाई भी हमारे साथ, हमारे साथ खुशी मनाएं। जब भारत की पता है एकता का झंडा बुलंद होगा, पूरी दुनिया देखेगी।
पाकि, पाकिस्तान को पसीने आएंगे।
अब देखो पाकिस्तान तो वो तो एक आतंकवादी देश है, उसको तो सिर्फ पता है कि इस चीज से मतलब नहीं है, उसको तो सिर्फ आतंकवाद फैलाना है। आतंकवाद फैलाने के लिए उसने सीखा क्या? आज पचहत्तर साल में इंडिया चांद पे जा पहुंच गया, बांग्लादेश कहां से कहां पहुंच गया, अफगानिस्तान भी उससे आगे है। और वो अपने आप को एटमी ताकत बोलता है कि हम एटमी ताकत है। क्या एटमी ताकत है? आज तुम्हारी करेंसी की हालत देखो, तुम कहां से कहां पहुंच चुके हो। हाँ, सिर्फ तुम आतंकवाद की वजह से, तुम आतंकवाद का रास्ता छोड़ो, प्रेम भाईचारा अपनाओ, और जो वहां अल्पसंख्यक बैठे हैं उनके साथ भाईचारा प्रेम से रहो। वो भी अपने भाई हैं, आपके भाई हैं, वहां पाकिस्तान में आपके साथ है, वो भी पाकिस्तान।
उनके उनके लिए रास्ता खुलेगा भारत का।
हाँ, अब रास्ता तो देखो, अब CAA लागू होने के बाद सबको आशा जाग चुकी है ना। अब वहां के लोग जो वहां हिंदू बैठे हैं वो भी खुश हो गए यार देखो CAA लागू हो गया, अब हम जल्दी जाएंगे। जैसे हम दो हज़ार चार में आए थे, हमारे को दो हज़ार उन्नीस में नागरिकता मिली, दो हज़ार चार से दो हज़ार उन्नीस में, और हमारी आईडी जो पहली आधार कार्ड मैंने बनवाया था दो हज़ार सोलह में बनवाया था, तो हमारे पास पहले आईडी नहीं थी, हम कहीं भी काम धंधा वगैरह करते तो हम बिना आईडी के हमें कितनी। आज उनको जब ये सूचना मिले कि नागरिकता CAA लागू हो चुका है, वो कहेंगे हम जाएंगे, ज्यादा से ज्यादा हमारे को दो तीन साल की कठिनाई होगी, और आने के बाद साल छह महीने में आधार कार्ड वगैरह बन रहे, मोदी जी ने तो लागू कर ही दिया, कोई किसी चीज की परेशानी तो उनको अब आशा जागी हम जाएंगे तुरंत हमारी नागरिकता होगी और वहां के लोग हमारे को दिल से अपनाएंगे। जब मोदी जी ने अपना लिया तो अब तो जनता तो खुद ब खुद अपनाएगी। भारत माता की।
तो ये खुशी है, भारत माता की जय जयकारे लगाए जा रहे हैं। आप क्या कहेंगे इस पूरे मसले को लेकर?
जय श्री राम। अ, पहले तो सबसे पहले हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी का बहुत बहुत आभार। अ, मैं तो यही कहूँगा कि, कि, कि हमारे आज कोई खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है कि आज जब CAA जो 2019 में बिल पास हुआ था और उसका Notification दो, 10 जनवरी 2020 का आया हुआ था, वो आज जाके इम्प्लीमेंट हुआ है। यानी कि 19 से आज 2024, चार से पाँच साल के इंतज़ार के बाद आज जाके ये कानूनी तौर पे इम्प्लीमेंट हुआ है। आज मैं यही हमारे देशवासियों को हाथ जोड़ के विनती करूंगा कि, कि हमारे इन जैसे भाइयों का चेहरा देखिए और इनके साथ जो आए हैं इनका देखिए, ये नागरिकता देने का है, ये नागरिकता लेने का नहीं है। क्योंकि 1955 का एक्ट इसमें जो टेक्निकल ये यही कहता है कि 1955 में जो हम वहां से जब आते थे हमें सात साल या बारह साल का वर्ष इंतजार करना पड़ता था, इतना लंबा इंतजार करना था पड़ता था। उसके बाद हम लोग आवेदन देते थे, आवेदन देने के बाद जाके हमें पाँच साल डेढ़ साल परिवार के मुखिया को मिलती थी, फिर साल डेढ़ साल के बाद परिवार के मुखिया के धर्मपत्नी को मिलती थी, उसके बाद जाके बच्चों को मिलती थी। यानी कि सात साल और बारह साल के इंतजार करने के बाद और चार पांच साल लगते थे, तब जाके नागरिकता मिलती थी। इसमें हमारे पाँच साल के बाद हमें कम वर्ष इंतजार करने के बाद हमें कोई, हमें हम अप्लाई करेंगे। और उससे भी अधिक सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ ये है कि हम, हम अपनी कमाई का, यहाँ की कमाई का एक हिस्सा परिवार का, हम वहाँ पासपोर्ट सरेंडर पाकिस्तानी दूतावास जो अपने न्यू दिल्ली में है, आठ हजार रुपये पर पासपोर्ट हम लोग वहाँ पर जमा करवाते थे, वहाँ से रिसिप्ट लाते थे 1955 के एक्ट के तहत, तब जाके हमें नागरिकता मिलती थी। वो सारे कानून इस CAA में सारे खत्म हो जाएंगे। वो आठ हजार रुपये हमें उस मुल्क को नहीं देने जो कि
बात, बात, बात रुपयों की नहीं, मैं देख रहा हूँ आप बहुत भावुक हो रहे हैं, बोल नहीं पा रहे हैं, मैं आपकी आवाज बड़ी कांप रही है।
उनके मैं, मैं भाव, मैं, मैं वही कह रहा हूँ भाव, मैं सारे, सारी चीजें वही बता रहा हूँ। मैं ये, ये इसलिए सारी चीजें बता रहा हूँ कि हमारे मुसलमान भाई जो भी भाई हैं, जो इस, जो ये जो हमारे पॉलिटिक, पॉलिटिकल इशू बना रहे हैं, इसको हमारे हाथ जोड़ के इशू मत बनाइए। ये नागरिकता देने का है, नागरिकता लेने का नहीं है। हम सब साथ भाई हम रहना चाहते हैं। जो हमारे भाई वहाँ से आए हैं उनके लिए एक आसान रास्ता, एक विंडो खुलेगा, उसमें उनको नागरिकता मिलेगी, पूरे परिवार को एक साथ मिलेगी और उसमें नागरिकता मिलने के बाद बच्चों की शिक्षा होगी, वो आगे कुछ कर पाएंगे, सबको शिक्षा भी है, सब कुछ भी है, सारा कुछ है उसमें, सब हमें मिलेंगे।
मैं देख रहा हूँ ये जो आए हैं तिलक विलक लगा के पूरा तैयारी कर रखी है।
जी जी इनको नौ साल, इनको नौ साल हो चुके हैं, ये अप्लाई नहीं कर सके थे क्योंकि इनका, इनकी दिक्कत थी, इनको पासपोर्ट वहां पर नहीं जमा हो पा रहा था।
हाँ,
अब उनको, अब वो कंडीशन खत्म हो जाएगी, नौ साल के बाद इनको अभी तुरंत ही नागरिकता मिल जाएगी। तो आप।
क्या दिक्कत आ रही थी आपको?
दिक्कत ये है ना सर कि आईएलटी वगैरह बनाने के लिए पासपोर्ट रिन्यू करवाना पड़ता है, फिर उधर के जैसे कार्ड होते हैं तो वो भी बनाने पड़ते हैं, तो वो इधर नहीं बनते, वो वापस जाओ बनाने के लिए। इसलिए जो अब जो CAA लागू हो गया है तो इससे क्या है, मोदी साहब का धन्यवाद करते हैं, उन्होंने लागू की, लागू किया है और हमारी तमाम मुसीबतें दूर हो गई है। हम बहुत खुश हैं और मोदी साहब का धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद कर रहे हैं, बहुत खुश हैं। क्या लगता है इंतजार खत्म हुआ, एक नई सुबह हो गई अब?
बिल्कुल जी, जैसे हमने सुना था, मैंने, अ, CAA लागू हो रहा है, तब मैं Pakistan से इधर आ गया। भाई अब पहले मेरे पिताजी का जन्म इधर का ही था, मगर रहते थे वो गांव में, तो नज़दीक सूखा था इधर, तो Pakistan चले गए मेहनत मजदूरी करने के लिए, और फिर अब हम इधर वापस आए अपने बच्चों को लेके।
अच्छा, वहां दिक्कतें क्या थी आपको?
ये तमाम दिक्कतें हैं वहाँ पर, आप जैसे टीवी में आज रोज़मर्रा देखते रहते हो तो वो बहुत दिक्कत ही है।
हम्म, हम्म,
भले यहाँ पे भी आप देख लो जो भी बैठे हैं, क्योंकि ये दो नज़रिए जो हैं आपस में कभी एक नहीं रहते, तो इसलिए बहुत दिक्कतें थी, तो बच्चों को लेकर इधर आ गए।
हम्म। मतलब वहां अल्पसंख्यक होना एक बड़ी परेशानी है।
होना एक बड़ी परेशानी होती है, कहीं भी हो तो फिर वो, वो अपने भी आपस में लड़ते रहते हैं, तो हम तो क्या है उनके आगे, तो इसलिए किया जाता था।
हम्म, हम्म। तो क्या परेशान किया जाता था?
कि आ, आ, उनके किताब में लिखा हुआ है कि वो जो भी बच्चा पढ़ता था ना, उनको लाजमी कहते थे कि आप तो जो है ना मुसलमान हो जाओ, क्योंकि उन्होंने उनकी भी मजबूरी है कि जी हमारी किताब में लिखा हुआ है। तो फिर कुछ बच्चे बेचारे छोटे जहन के जो होते थे तो कुछ मुसलमान हो जाते थे। तो वो बहुत मानसिक मतलब उनका एक ऐसा कोई लाभी है, सब तो ऐसे नहीं है मगर कुछ ऐसे उनमें से होते हैं कि उनका काम ही यही होता है कि बच्चों को देखा देखते हैं भाई ये कुछ अच्छा बच्चा होशियार है, उसको अपनी तरफ कन्वर्ट करने की प्रयास करते हैं बार बार।
मानसिकता बदलने का काम करते थे। हम्म। कुछ बच्चियों के जबरदस्त
और अक्सर तो आप तो देखते हो कि बच्चियों को तो कितना यानी कि वो होता है, तो ये जब हाँ वो तो होता ही यही है कि पसंद आ गई और उसके बाद फिर उन्होंने ये धर्म का ऊपर चादर उड़ा देते हैं कि जी अब तो ये मुसलमान हो गई, अब आप इनको वापस नहीं ले सकते।
जबरदस्ती शादी भी करवा
तो जबकि होता सिर्फ ये कि आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और शादी के लिए उनको कर दिया जाता है। फिर मजबूर है।
लेकिन अब अब CAA लागू हो गया है, अब क्या आपको लग रहा है?
अब, अब ये है कि जैसे पहले इधर आने में बहुत दिक्कतें थी, वहाँ पे आना इधर, क्योंकि काफी लोगों के तो नहीं हुई हुई, अभी जिनकी होगी, जैसे हमारी भी कब होगी तो मेरे जो अभी रिश्तेदार पीछे हैं तो मैं उनको बुला सकूंगा, क्योंकि मेरी अभी खुद की नागरिकता हो जाएगी तो मैं भी उनको बुला सकूंगा और वो इधर आके भारत में अच्छी जिंदगी गुजारेंगे, अपने बच्चे का भविष्य अच्छा गुजारेंगे। तो यहाँ पर
लेकिन एक पॉलिटिक्स यहाँ पर शुरू हुई है, आप क्या कहेंगे प्रधानमंत्री जी के लिए, क्या कहेंगे?
प्रधानमंत्री जी तो एक देवता समान हैं, उनके लिए जितना भी कहा जाए, हम उन, उसके हक में प्रार्थना करेंगे कि भारत को ऐसा प्रधानमंत्री मिला जैसे आज भारत चांद तक पहुंचा है। तो अब परमात्मा उनकी लंबी उम्र आयु करे और हमारी तो उनसे यही मालिक से प्रार्थना है कि भारत को ऐसा प्रधानमंत्री मिला है जो आज तक नहीं मिला था, इसलिए बहुत मेहरबानी उनकी पूरी टीम की जो जिन्होंने भी इसमें सहयोग किया है। धन्यवाद सबका। जय श्री राम।